लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और रेल आइटिन को प्रेस करें लेटेस्ट विए जसे लिए सर्चपरी करें और रेल्स के लिए सकार चैनल्स को प्रेस्ट करें अल्ट में विए कि अल्ट्रा चैनल्स कोईच। कर दो. जमीन आसमान रात और दिन सेरह और समंदर एक ही सिक्के के दो पहलू है इसी तरह इस कहानी के भी दो पहलू है एक वक्त जो गुजर गया दूसरा आज जो चुनौती बनकर सामने करना है गुजरे हुए वक्त की मीठी हादे तो रंगीन होती ही लेकिन आज के करवे सच में कोई रंग नहीं करवे बनकर सामने करने करो पहलू है करो दो पहलू है कर दो तो पुर्ण तो पुर्ण दोगा निया दो पर दो जाए। हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ है कर दो झाल फैसे हैं तो को फिरेग। झाल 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 प्रैक्टिस करने में शर्मात ये तो जरूरत क्या थे लौ करने की? मैंने लोग इसलिए नहीं किया कि मैं प्रैक्टिस करो छूट बोल बोल कर पैसो का ठेर लगा दो क्या पेचाने तुम्हारी है? फिलाल तो यही कि मैं आपका बेटा हूँ अगर इतना ही काफी था तो एजुकेशन पर इतना पैसा बरबाद करने की जरूरत क्या थी? कमान पापा, पैसा पैसा और पैसा शायद आप यही समझते हैं कि मैं आपके नक्षे कदम पर चलूँगा भई करूँगा जो बर्सों से हमारे बजूर करते आए रेस के घोड़े पालना और बस पैसे कमाना भले ही पैसो का रंग काला क्यों ना हो यह क्या बत्तमिजी है विक्रम अपने पिता जिससे कोई ऐसे बात करता है तुम मैंने क्या गलत कामा नहीं तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो और तुम जिन्देगी भर उसी पैसे पर एश करना चाहते हो तुम्हें काम करना होगा और पैसे कमाने होगे मैं और पैसे कमा कर क्या करूंगा आपने पैसों का धेर जो लगा कर रखा है आप भी क्या वेकार में पीछे पड़े रहते हैं बड़ा हो गया है जो करना चाहता है करने दीजिए यह क्या बेवकूफी है रोज यहां आके पागलों की ताप है तरह तामाशन देखती रहती हो तोड़ी देर लेट सो कमान तो मिनुट प्लीज्ट प्लीज्ट यह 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 कई दिन से जैसे पिखलता है दिल समहने न मुझे से संभलता है दिल मज़ता है दिल कहे दिल दिवाना के है मैने अब जाना के मुहबत जिन्दगी है मुहबत जिन्दगी है कि है तो अरखुशी है मुहबत जिन्दगी है मुझे हूँ, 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 हूँ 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 हूँ, हूँ हूँ यह यह फंतास्टिक अच्छी हूँ हूँ यह यह, यह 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 थैंक हूँ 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 हूँ, हूँ, विक्रव हूँ, बैचुला, साइमन कैसे आप? ठीक हूँ आप जॉगिंग कभी मिस नहीं करते अरे भाई, जिन्दा रहने के लिए हाथ-पाउं तो चलाने ही पड़ते हैं बैंक में तो सिर्फ दिमाग और उंगलियों का एक्साइस होता है और जब चड़ भी चड़ जाये तो खुदी को निकाननी पड़ती है वरना उपरवाले अगर उसको निकाने के कोश्च करे तो बहुत भारी पड़ता है आपका sense of humor अच्छा है नाइस शूस अरे भाई, हमारे जैसे लोग जो जमीन पर चलते हैं उनके लिए ऐसे जूतों के ज़रुत पड़ती है तुम्हारी तो बात ही अलग है वो कैसे? भाई, तुम तो हमेशा घोड़े पे सवा रहते हो मगर एक बात यात रखना तुम्हारे घोड़े जो भी पैसे कमाते हैं वो हमारे हातों के नीचे से यूँ गुजरता है मैं समझा नहीं अरे भाई, तुम्हारे सारे पैसे हमारे बैंक में ही तो जमा है आ, वो तो है, पापा काउंट आपी के बैंक में चलिए मैं आपको छोड़ देता हूँ नहीं यार, वो मेरी वाली नाराज हो जाए कौन? अरे भाई, मैं आपनी घटारा गाड़ी की बात कर रहा था बाइदुवे, लड़की बहुत खुबसूरत है लखी गाई बाई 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 जी वो जो पेंटिंग में आपसे कह रहा था वो सामने वाली है उसमें रेगिस्तान को कितना खुबसूरत बताया हूँ है और जो दो मनुश्यों की प्रतिमा है वो भी आकर्शित करती है जब तक आप दूसरी तस्वीरें देखें मैं भी आता हूँ यहाँ आता हूँ अच्छली मैं दम्हेड वाव कई दिनसे जैसे पिखलता है दिल इसके लावा भी दुनिया बहुत खुबसूरत है प्रितिका मेरे तन में जाओगी एक रंगड़ा इसी है क्या नाम है तुम्हारा? रितिका तो तुम हो रितिका तुम ही ने मेरे घर पर वो पेंटिंग भेजी थी ना क्या समझती है अपने आपको मुझे खरीदना चाहती हो हाया ना तो तुम्हे रोना भी आता है वैसे पेंटिंग ही काफी अच्छी चोईस थी तुम्हारी विक्रम सैगर जानती हूँ तुम्हारे गोड़े का नाम रेक्स और कुटे का नाम रियो है ना यह किताबे देखको तो लगता है किसी वकील का घर है घर तो मेरा ही है यहनि आप वकील है आपने कभी बता ही नहीं आपने कभी पूछा ही नहीं शुगर वन स्पूफ मिल्क या थैंक यू मैंने सोचा आप रेस कोस में काम करते हैं अच्छा वो खोड़े वगेरा वो मेरे नहीं मेरे फादर के रेस और सोनर है काफी इंट्रेस्टिंग फामिली है आप ऐसे आती रही तो और भी इंट्रेस्टिंग हो जाएगा जो आप बिस्कुट प्लीज? शो थैंक्स कलिए पेंटिंग देखे आप काफी खोसे गए थे ऐसे क्या बात है इसमें जो बात आप में है किन आप मौनों बिस्कुट प्लीज? इस वरी गूद इस रही तेस्टी तो वही बात बता देजिए कौंसी बात? पेंटिंगी रितिका कुछ बाते कहें नहीं सकते उनका एसास किया जाता है वो जो तस्वीर आपने ली है वो वापस दे दीजिए पेंटिंगी वापस प्लीजिए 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 रिक्स, यह तम विक्रम सो तनही प्यार करते हैं जितना है करती हूँ? प्लीजिए बावधे जो गुन्भुनाई जोके जो संसनाई क्यों जिस्म धर-धर आई, कोई बताए मुझे को हमको प्यार है, तो ये खुमार है हमको प्यार है, ओ मह बबाद सुने की अब जमीन है, नीलम का आसमा पंची सुना रहे है सुरीली तहानिया दाली पे उसमें जो कली कोई दुल गई एक अजनबी सी खुश्बू है सासों में घुल गई महकी हुई फिजा है, गाती हुई हवा है सब क्या ये हो रहा है कोई बताए मुझे को हमको प्यार है तो ये बहार है हमको प्यार है ओ महबबाद क्यार है करते हैं कर दो कर दो कर दो जॉलएं़ प्यूल वी। वीक्राँ कर दो जह रखो ‫ खिलेंग ए ए रितो से दो रहना और उर गोजे रखेखा हाँ भी रह्म मैं नहीं है? मैं नहीं है? एए क्या हुआ? कुछ नहीं कुछ तो? बहुत अजीब है क्या? तुम्हारी सहली क्यो? मुझे ऐसे दमकी देरी थी जैसे की तुम उसकी पीवी हो और मैं तुम पर टोरे डाल रहा हूँ चलो एक जोक सनाती हूँ एक आदमी बार में बैठे खुब शरापी रहा था और रो रहा था सामने वाला पुछता यार तुम रो क्यों रहा हूँ? बोलता कल रात मेरे बीवी मेरे दोस के साथ बाग गई कहता है अच्छा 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 अपने बीवी के याद में रो रहे हो बोलता नहीं अपने दोस के हालते रो रहा हूँ अच्छा अच्छा अरे हसो यार जोग है विक्रम तुम हमेशा टेंस रहते हो किसी भी बात पर अचानक अपसिट हो जाते हो यह मैं इसी लाइक नहीं कि तुम अपनी मन की बात मुझसे को पृतिका मन की बात को सुनना उसे समझना एक बात है उसे एहसास करना और बात तब ही तु कह रहे हूं चाद मैं ही इसी लाइक नहीं बन पाई विक्रम तुम चांते हैं मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूं प्यार यह एक छोटा सा लव्स जुबान पर खेलता रहता है दिल की कहराईयों को छुकर जुबान पर आये तब माईने बदल जाते हैं मैं बदले हुए माईने समझना चाहती हूं विक्रम तुम्हारे खामशे मुझे तकलीफ देती है I'm sorry लिख मैं समझना चाहती हूं जानना चाहती हूं कोई नहीं समझता Not in my father पर मैं मैं तुम्हारा हिस्सा बना चाहती हूं विक्रम प्लीज मेरे मदद करो Share it with me Ritika, जो मैं करना चाहता हूं कर नहीं पा रहा हूं और जो कर सकता हूं कभी करना नहीं चाहता मैं सामझी नहीं लौ करने के बाद काला कोड पहन कर जब मैं पहली बार अधालत के चौकट पर पहुंचा तब कसम खाई थी कि हर निर्दोश को न्याए दिलाऊंगा मन में आत्म विश्वास था आखों में सुनेरे सपने थे कुछ कर दिखाने का अर्मान था लेकिन करीब जाकर देखा तो पाया कि न्याए थक पहुचने का रास्ता कानून के बजार से होके गुजरता है आपा ले चाहे ले अया वह भूल तो नहीं गए नहीं, आराम से बैठ आपा क्या है कि ये लोग बहुत बड़े लोग हैं चोटे लोग का केस हाथ में लेते नहीं हैं लेकिन मैंने बात किया ना कुछना कुछ जरूर होगा तो घराम से चाहे पी बैठ कले से कुछ उतरता ही नहीं तो बैठ मै आता हूँ साब जी वो काले, सिगरेट सिगरेट मैं भूल गया मैं लेकिया जाता हूँ अब रहने दे यार बीडी पिला बीडी? हाँ वो साब जी क्या है कि साब जी वो आपा बहर बैठी है सलीम की मा सलीम बच तो जाएगा न साब जी तू टेंशन क्यों लेता है समझो सलीम बच गया ठीक है साब जी उन्हें चाय दी चाय तो क्या बचारी पानी भी नहीं पी पा रही बहुत परेशान है सोवल सिया ना उला उने ठीक है आजा साब जी आपा मेरे बच्चे को बचा लो वो बेगुना है आप क्यू फिकर करती है मैं जानता हूँ बेगुना है मैं गारेंटी लेता हूँ से कुछ नहीं होगा चलिए बड़े साब से मिलते आगे सर्थ दूसरा विटनेस भी कमजोर पढ़ गया है मिस्टर कुलकरनी का बयान है कि उस रात वो खाना खाने के बाद अपने बैलकिनी में खड़े सिग्रिट पी रहे थे तब उन्हेंने सलीम को पाइप से नीचे उतरते हुए देखा सर्द हैं four points अगर उन्हेंने सलीम को पाइप से नीचे उतरते हुए देखा तो सलीम की पीट उनकी तरफ थी तो उन्हेंने सलीम की शकल कैसे देखी He got a point Vikram Sir point number two वो नज़र के कमजोर है वो चश्मे लगाते हैं सर और उनकी बालकनी पाइप से 50 फीट दूर है ओके सर मिस्टर कुलकरनी फिफ लॉप पर रहते हैं और ये फ्लाट फिर्स फ्लॉप पर है टॉप अंगल से अगर शकल दिख भी जाए तो किसी के लिए भी ये नामुम्किन है कि उसे पहचाना जाए और फाइनली उस रात थंड ज्यादा थी उस इलाके में घना कोहरा चाया हुआ था और इसकी वेदर रिपॉर्ट 18 जनवरी के निउस पेपर में शामिल है हेई, तास ब्रिलियंट या टॉकिन लाका वेटरन विकरम जन तो ये बात किस तरफ इशारा करती है ये सर कि हमारा क्लाइन बेगुना है नाई, ये एक दिन तुम बहुत बड़े वकील बनो गए थाइंक्यू सर आपा, सोचो आपका सलीम ख़दा आगिया खुदा तुम्हें सलामित रखे जिन्दगी भर दुआएं दोगी तुम्हारे पाऊं दोकर पियोंगी बेटर विकरम, बाकी की बाते इंसे कर लिया ना आपा हाँ, हाँ, सब कुछ बेजबाच कर बीस हजार का इंतसाम मैंने कर लिया है वाट? जी बीस हजार? जी तेखे, बीस हजार मैं किसी से बात भी नहीं करता हूं माफ कीजिगा आप कोई आर वगिल कर दीजे मैं आपका केस नहीं ले सकता ने, ने, सबस्टान कहें साप बुछ बेवा का वो एकी साहरा है वो भी छिन गया तो मैं नहीं चीपाऊंगी सर केस तो बिलकुल साफ है ले लीजे विचारी गरीब है, विद्वा है and most importantly, he's completely innocent तेखो विक्रम, हमने कोई समाज सेवा केंदर नहीं खोल रखा this is a professional place run by professional people, do you understand that? बसे पैसों की बात वह मुझसे कर लिनी चाहिए थी anyway, forget it study this file, ये केस टेना है, come on साब, साब, साब मैं please, देखे, मेरा वक्त बहुत कीमती है बहुत कीमती है, मेरा वक्त all right, please sir, लेकिन ये बिचारी करेगी don't be, motion, I know my job, all right, god damn it बीटा, तुम तुम तु अच्छा आदमी हो तुम ही कुछ करो मुझ पर रह्म खाओ तुमने सलीम के वे गुनाई यहां तो साबित कर दी अदालत में भी कर दो मैं भी मांग मांग कर तुमारे पैसे चुका दूगी अपा, मैं भी मजबूर हूँ मैं तो यहां सिरफ एक नौकरी करता हूँ लेकिन बेठे तुम भी तो वकील हो ना अच्छा अब भार बेठिये मैं देखता हूँ तुम कोट में अपियर नहीं हो सकता हूँ और वैसे भी हमारे प्रोफेश्चन में है दिल से नहीं दिमाग से काम चलाया जाता है, you know दिस इस इंपॉर्टन्ट, दिस अज़ वैल्यो ये जो फाइल तुमें दिये न, और से स्टड़ी करो वी आफ टेक इट अन, कम आन काले, इतनी देर से कहां थे तुम मैं फस गया था साब दारूपी क्या है सुवे सुवे? साब, आप जानते हो, मैं पीता तो हूँ नहीं पर इसी मयत में जाने के लिए बड़ी हिम्मत की जरूरत होती है किसकी माँ थोई? आप आई थी न, सलीम की माँ सलीम को सजा हुई और उसने जहर का लिया कैना साब, एक ही रास्ता था आप ने दिखाया और, और स्ट बस, नहीं सुनना मझे सलीम की माँ मर गई यू अल्टा तक्टियू लेटर यू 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 अदगेलर वाट? माल डाला उसे उसने उस औरतने खुद खुशी कर लिए ये क्या बक्वास करो, क्या होगा तुम्हे सलीम की माँ मर गई यू यू रस्पंसिंट सलीम इस कंविक्टीट यू रस्पंसिंट और क्यो? पैसा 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 is everything हाँ? Relax o.k. जिस्रस्द्स विकरम Relax देखो, मैं अकेला मारिक नहीं हूँ इस कंपनी का, मेरे और भी तीन पार्टनर्स है जिनने मुझे जवाब देना पड़ता है, I can't decide on my own, कहना है जो भी हो, he was innocent, he was innocent, I know he was innocent, I know, अगर क्या कर सकते है, जिस कंपनी में सलीम काम करता है, उसके मालिकों ने किसी का खून करवाना चाहा, और करवा दिया, सलीम का फसाना चाहा, और फसा दिया, क्योंकि सलीम जैसे लोग ही फसते हैं, यह जो बड़े लोग है न, यह कुछ भी कर सकते हैं, जो जो जाएंग कर दो भुट होग है, सभी खरीद हैं यहाना, टो अगराइस पादः, अब हम एक रएशोपनीज्गे उम्सतर कहाने difference और पिस पुजदे तॉर यह सुपनीज मतलने जहते हैं मिल्कि यह साईजुआ है, विक्रम को जबते हैं स्टो handout स्टो अगर ऐसे जाई होता है तो कि दोश एंगर उस जया मुझह केसे बस वो दिन था और आज का दिन मैंने अदालत की शकल तक नहीं देखिए जहां रोज कानून के खिलाड़ी अंदेनिया एके साथ बलतकार करते है जौन भी सब बिटा इसे बदला भी तुझ आ सकता है तुम बदल सकते हो तुमारे जैसे लोग बदल सकते है वो ही करना चाहता हूं लेकिन कोई मेरा साथ देने के लिए तैयर नहीं घरवाले तो बिलकुल नहीं बलकि वो तो इसे बेवकूफी नहीं पागलपन समझते हैं तो हमें पागलपन की हद तक कुशिश कनी चाहिए तुमने क्या सूचा है क्या करना चाहते हो, कैसे करना चाहते हो मैं एक संस्ता खुलना चाहता हूं जो न्याय दिलासा के उन करीब निर्दोश लोगों को जिनके पास पैसा ना हो मैं उसका नाम रखूँगा न्याय धर्शन इरादा तो नेक है लेकिन इसके लिए बहुत कुछ चाहिए वो तो है, जगा चाहिए फंड्स चाहिए एक लाइक माइनड़ वकील चाहिए हर तरह के सपोर्ट सिस्टम्स चाहिए बहुत बड़ा काम है और मेरे पास तो कुछ भी नहीं तुम ऐसा क्यों कहते हो पहले देखते हमारे बस क्या है हमारे पास तुम हो, मैं हूँ आशा है, विश्वास है श्रता है, लगन है हिम्मत है, मेनत है प्यार है, मोहबत है हस्रत है, होसले है इतना सब कुछ नहीं है हमारे पास बागी का इंसाम भी हो जाएगा होना ही पड़ेगा रितिका मैं इसके लिए कुछ भी कर सकता हूँ और मैं तुम्हारे इस कुछ में तुम्हारे साथ चामिल हूँ सोच लो सोचने का हक मुझे नहीं दिल का फैसला है लो, का समखाती हूँ मेरितिका सैगल सॉरी मेरितिका सन्याल खुदा को हाजिनाजिन मान के ये का समखाती हूँ कि मैं हर हाल में हर तरह से विक्रम सैगल के साथ हूँ और आगे जाके कदम लड़ खड़ा गए तो पाउं काड़ डलना तो तुम बताओ जो सजा दोगे सर आंखों पे उस सजा क्या होगी इसका भी फैसला तुम ही कर लो बड़ी से बड़ी सजा क्या होती है Depends सजा ए मौत सब्सक्राइब कर दिल करता हूँ जा कर देखू चलो रिली हाँ हाँ हे शूप हाँ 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 सब देखो सब अबी तो दर्यासना थे बरती के टायम इसका खोपडी फिरता है दो घंटे से जास्त टायम ने लगाने का समझ लाना हुम जल रहे हुम विक्रायम मुह वहहें किया कर रहा हुं हमारे प्यार को अमर कर रहा हुँ मैं भी आहुँ रिटीका इस तूरीस रिटीका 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 झाल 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 पान्यक बढ़ ली बदिए पान्यक बढ़ ली बदिए झाल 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 कर दो कर दो कर दो कोड़ बॉर्ण इंग विक्रम यह लोग जाए टियो थांक यू यह सुबह सुबह इतने जोर से प्यानो कॉन बजा रहे जब भी मूद बिग्रा होता है तो इससे तरह जोर शोर से प्यानो बजाती है लेकिन इसका मूद खराब क्यों है मैंने किया है यूही चलाने के लिए बारे मुझसे पूछ थी मैंने काम मुझे यह लड़का बिलकुल पसंद नी अब ही ठीक हो जाएगी ज़ो तुम तयार हो ज़ो नास्ता थन्दा रहा है वन शीज अंगरी शीप्लेश्ट्रेम्ली वेल प्रणा लड़ी हाओ्ट्रेम्ली वेल झाल बारे मुझसे अब मात्व्ली वेल बारे मुझसे अजयारा हो जड़री के लिए के आईने झाल वुआ कर दिता है कि लिखन पिते हुट जाओ हसीन प्यारी भोली शेहत की जैसे नीठी है नर्म जैसे रूई नानीमा कहानिया सुनाती पहेलिया बुझाती तपक तपक सुलाती नानीमा तुम ही हो मेरी लोरी तुम ही मेरी कहानी तुम्हारा प्यार बच्चपन की एक हसी निशानी तुम्ही ने दी थी गुडियां जो थी मेरी सहेली तुम्हारा ही थांगन मैं कल थी जिसमें खेली तुम्हाराश तुम्हार तुम ही ने था बताया ऐ रंग कितने सारे तुम ही ने था बताया ऐ भूल कितने प्यारे तुम ही ने था सिखाया बड़ों से कैसे बूलू तुम ही ने था सिखाया तुपटा कैसे ओलू वो प्यार से बुलाती वो प्यार से सिखाती वो कुछ ना कुछ बताती ना निमा तुम ही हो मेरी लोरी तुम ही मेरी कहानी तुम्हारा प्यार बच्पन की एक हसी निशानी तुम ही ने दी थी गुड़िया जो भी मेरी सहेली तुम्हारा ही था आंगन मैं कल थी जिसमी खेली तेरी नानी मा को भी सब याद है कल तु नन्नी सी बच्ची थी शरीर चुल्बुली मन मोहनी फ्रॉक पहने बालों में रिबन खेलती मुश्कुराती हस्ती खिल खिलाती कभी मुझ से चित करती कभी मुझे मनाती तिन भर शोर शरारत और शाम को वो तेरा मेरी गोद में सर रखना और एक पन में सो जाना याद आता है आज भी बहुत याद आता है पापा अपने उसे शूट क्यों किया बोलो ना पापा कहा था ना तुम्हें गाडी में बैठना? कमल बची है यार लेकिन आपने उसे मारा है क्यों वो तो अपना है गोड़ा था अपना था इसलिए तुम्हारा ना बिटा उसके पाउ में बहुत दर्थ था इसलिए हमने उसे मार दिया पापा कितने गोलकप जीत के दिये थे उसने? साथ बहुत अच्छा गोड़ा था इतना पैसा कमा कर दिया फिर भी मारा उसको शाट आप क्यलो गारी में बैटो विक्राम विक्राम क्या मिस्टर कमल हमारे मदद नहीं करेंगे कभी नहीं ये लोग किसी नेक काम के लिए पैसे वेस्ट नहीं करेंगे मंदर बनाएंगे पबलिस सिटी के लिए करीब विद्वाओं को सिलाई के मिशीन बाटेंगे उनी की छिनीवी रोटी उनने ही खिलाएंगे खेरात खेर देखते दुन्या सिरफ उनी के दम पर नहीं चलती लेकिन क्यूं किसी निर्दोश को बचाने के लिए कोई अपनी खून पसीने की कमाई क्यूं लुटाएगा और तुम्हारे इस नियाए दर्शन के चक्कर में हम वकीलों के पेट पर जुलात पड़ेगी वो अलग एक गुनेगार को बेगुना साबित करके लाकों रुपए कमाते हैं आप लोग यह कहां का इंसाफ है मैं यह कहता हूं कि हर इंसान को न्याय पाने का हक है लेकिन एक गरीब आदमी से यह हक सिर्फ इसलिए चीन लिया जाता है कि वो वकीलों की जेब नहीं भढ़ सकता तो क्या हुआ जो वकील अफौर्ड नहीं कर सकता उसे सरकार वकील परोवाइड भी तो करती है अवकॉस परोवाइड करती है लेकिन कैसे वकील? महरा साब, इशारा आप की तरफ है महरा साब, इस ओके इस्गस्टेंग ये तो जुडिश शरी पर तोमत लगाने वाली बात हो गई बिल्कुल नहीं, सर नहीं सच के अधार पर नहीं, सबूतों के अधार पर किया जाता है और कोई भी चलाक वकील जो कानून की कमजोरिया जानता है सबूतों को तोड मरोड सकता है कवाओं को खरीच सकता है है आप में से कोई जो सामने आए और कहे के हाँ मैं ये केसिज रियोपन करता हूँ बिना पैसे लिए हाई कॉर्ट में अपील करता हूँ एक निर्दोश को न्याय दिलाता मैं यही चाहता हूँ कि सिर्फ मैं ही नहीं बलकि हम सब मिलकर ये काम कर सके विक्रम योर आइडिया इस फेंटास्टिक और हम सब तुम्हारे न्याय दर्शन के फेवर में हैं बट जस्ट बी प्राक्टिकल विक्रम हम लोग ये केसिज रियोपन करने को तयार है हम अबील भी करेंगे गरीब लोगों से पैसा भी नहीं लेंगे बट यौर इंस्टुशन हच्ट बर आवर एक्स्पेंस अ पर्स्टिकल नहीं प्रूम्ड करना नहीं चाहते हैं। जाहते हैं। इस फंटास्किक विक्रम थांक्स, निए रिल्लियुंट इडिया, वहत अचलि काय तुम्नननन। उप्सक्राइब आप्सफ तो योर्टियुशन ए डिदिकाटियां। Thanks Dean. It really means a lot to me. But, my dear boy, you will do this, how do you do it? You don't need to do this to do it, you don't need a lawyer, you just need a committed man. And he is not one, in the thousands of dollars. And then where will you come from? You must publish this. Every right-thinking person must read this. Go ahead, my boy. Behind every revolution, there is always only one man. What a pity, our generation doesn't think about this. What's the matter, son? What are you looking for? Today's paper, Maa. Where is it? Papa. And Papa? In the toilet. It comes. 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 Lutika! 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 I love her! Bigram! I love you! I love you! Rūtika! I love you! I love you! Mikro! I love you! Rūtika! I love you! I love you! Mikro! I love you! Mikro! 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 I love you! I love you! I love you! TITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITIT फोप्तश कर दो हुआ खायई यूढ झाई झायए लाओ मलना है, मों अर्वाइ भी कर दो कर दो है is it's nice seeing you after a long time same here hi how are you been fine hi Vikram cheers welcome इन आए इन ऑगयल हूं अगया होँ सादने यह अचय है नीदित में प्रम्ली स्वाइल यह यह ँट लेता हूँ यह यौर यह貴 हूई था अपन्दम्स्राइशिब्स है व्रॉद्सराइश दोपर देटायोर विक्रम सेगल तगरेड कुछिडर यह यह तोस्त तो विक्रम सेगल अर्टिकल चीर्स लेकिन पता नहीं है आप में से किन लोगों ने इस आर्टिकल को पढ़ा होगा कोई बात नहीं अगर ना पढ़ा हो तो घर जा के पढ़िये आँखों से नीन उड़ जाएगी पाव तले जमीन खिसक जाएगी यूँ बस बस बेराम बेराम किसी की परवा नहीं करता यह लोग समझते क्या अपने आपको यह आपका आखरी ड्रिंक है कौन कहता है मैं कहता हूँ अरे आप होते कौन हैं कहने वाले अभी तो मुझे विकरम के साथ बैठ के भी तो पीनी है विकरम नहीं पीता कौन कहता है यह कहते है यह इन का मुझे अभी बन किया देता हूँ लेकिन पहले मुझे भी तो ज़रा कुछ कहले ने दो यार लेडर साइन जंटलमन अभ यहां भी इनकलाब आएगा क्या मतलब? इंडिया में और डॉंट टॉक अबोर रश्या वश्या अगर आप लोग अब भी नहीं सुद्रे तो गजब हो जाएगा दाइवर इन्हें कर चोड़ क्या हूँ आरे ठहरो यार बात तो पुरी कर लेने दो झाएगा कर दो नहीं किया गया तो जूड़ी शरी की इमारत टहा जाएगी एगाएगी जूड़ी शर्कों पर भीक मंगने लगएगी वैसे आपी मांगरी है वो पिरनो कहना बहराम ने खबरदार नहीं किया सेगल, अमेरिका ने सटलाइट टीवी लागे हमारे कल्चर को धुंदला कर दिया है यह लोग हमारी नई जनरेशन को बरबात कर रहे हैं और जब से उनके एक आदमी ने चांद पर पाम क्या रखा वो यह समझने लगे हैं कि पूरी दुनिया उनके पाम के नीचे है मामा जी आप? हाँ आप कब आए? बस आज ही शाम को आया कैसा है? अच्छा आप पार्टी में ने गए? अरे पार्टी बार्टी, यूनो आइम नोट फिट फुर तिर हाँ, अगर मलाई वाले रसी की पार्टी होती तो मैं वाँ पहले पहुँच जाता तेरा लेख पड़ा मैंने, बहुत अच्छा लगा और ये जानकर तसली भी हुई कि इस फैमिल में सिर्फ महीं एक पागल नहीं हूई आप यहाँ आए, अच्छा लगा वैसे लोगों का रियक्शन क्या है? बहुत सारी शबाशियां मिली तो ये पार्टी उसी खुशी में होगी खुशी में? बिलकुल सारा क्रेडिट तो पापा को ही जाता है उन्होंने मुझे पैदा करने का एसान जो किया एक तरफ उनके दोस्तों ने न्याई दर्शन को लेकर मेरा मज़ाग उड़ा है और दूसरी तरफ पापा का सोचना है कि ये एक नशा है जो कुछी दिनों में उतर जाएगा बेटे मुझे मुझे मालूम है ऐसे लोगों के पास या तो देने के लिए शबासी होती है या फिर गालिया वैसे मेरे यहाँ आने के वज़द तुम्हारा लेक है तुम्हें अपने न्याई दर्शन के लिए कितने रूपियों की ज़रूरत है लाखों की तुम फिकर मत करो मैं बंदों बस कर दूँगा आप? आप कैसे करेंगे? क्यों? अपना फार्माउस जो है वो बेच दूँगा अब आप बिल्कुल पागल्पन की बाते कर रहे हैं नहीं बेटे तुम सोचो देखो अब अगले साल कीता बेटे के शादी हो जाएगी फिर क्या जिम्मेदारी होगी? और मिया भीवी का खर्चा भी कितना आता है? मैंने तुम्हारी मामी से बात कर लिए उसे भी कोई इतराज नहीं है लेकिन मुझे इतराज है मैं इतना बड़ा भोज लेकर काम कैसे करूँगा? अब ये तो बेटे मैं कुछ करने जा रहा हूँ और मैंने बड़ा मैंने बड़ा मैंने तुम्हारी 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 मैंने तुम्हार तो क्या कर रहे हैं आप इसके बारे में किसके बारे मेरे प्लाइन के बारे में चेक बुक अपने साथ रखते हो ना चेक बुक मेरे नाम पांच लाग का चेक लिख दीजे कमा मजाक कर रहा है मैं मजाक नहीं कर रहा है इतना सारा रुपया कमाया है किसी नेक काम में लगाने क के लिए कह रहा हूं, वैसे कहा है वो करोड़ो रुपे, जिस पर कुंडली मार कर एक नाग की तरह बैठे हैं, मुझे आप लोगों की शाबाशी की ज़रोत नहीं, पैसो की ज़रोत है। जगल, विए दनी तरह कि अधित कॉरा फिए सब्सक्राशी कारत है। जाए लगता है अपने बैटे का ख्याल रखिया है। अप्थमा यह फाराशी अठीक नही है। विक्रम, रुकिजा है विक्रम तो खुख्जा जागाल यार तो। खुमाल है यार। एसी गाड़ी चलाते हैं जैसे हवेजा चला रहा हूं। और मुझे तो पता भी नहीं था कि तुने मेरी बात सुनिया नहीं. यार मुझे तो ऐसा लगा जैसे ना तू रुकेगा न तेरी गाड़ी रुकेगी बाचलर साइमन, सुना भी रुका भी यार तू कहा रहता है आजकल, ना तू दिखता है ना तेरा गोड़े दिखता है दरसल क्या है कि हाँ, दरसल मैं समझ गया, उस लड़की ने तुम्हें भास लिया, ना रितिका, उसकी बाद छोड़िये, शाम हो गए और आप अब तक यहाँ पर देखो भाई, हिंदुस्तान में दो किसम के लोग होते हैं एक जो डबल काम करते हैं, दूसरे जो काम ही ने करते जैसे कि मैं, जिस तरह आप सीडियों से उतर रहेते, मैं सोचा कोई बैंक लूट कर भाग रहा है बैंक लूटूं और मैं? अरे मैं तो पैंक का पहरदार हूँ यार, चाला, चने की दुकान भी नहीं लूट सकता वैसे बैंक लूटने में क्या है, बहुत आसान है, रोज हम पढ़ते रते हैं अकवारों में, कहीं स्कैम हो गया, कहीं बैंक रॉबरी हो गए, अरे रॉबरी पे एक बात याद आद आ गई, कल मैं ने एक बहुत अची पिक्चर देखी बैंक रॉबरी पे ऐसा लगा जैसे किसी बैंक वाले ने उसकी काने लिखिये, है, कब अफ्टी, फिल्म का क्या नम बताया अपने, ते ग्रेट बैंक रॉबरी, ले जो इसे, अरे सब ठीक हो जाएगा, आजाओ, आजाओ ना, आओ, कौने ये लोग, आओ, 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 कौने आप लोग साब, हम लोग विकरम साब से मिलने आए हैं, नमस्ते विकरम साब, सलाम में साब, साब मुझे मालम था, आप गरीबों की मदद जरूर करेंगे, आपका लेक पड़के मैंने लोगं को सुनाया है, बड़ी उमीदे लेके आए हैं सार आपके पास, क्या सब के ओपर केस चल रहा है, हाँ साब, इन सब ये लोगं को कही न कहीं फसाए गया है, आप ये लोग बेगुना है, मैं जानता हूं ये लोग बेगुना है, साब, साब मेरे भाई ने अपनी बहन की इजद बचाने के लिए उस गुंडे को मारा था, लेकिन उसने खु साधिया ने गरिब को खुन के इल्जाम में, मेरे बेटे को नौकरी से निकाल दिया साहब, उसने कुछ नहीं किया था साहब, कहीं कोई सुनवाई नहीं है साहब, एक अकेला सहारा था, वही घर चलाता था हमारा साहब, अब आभी बताए, हम लोग क्या कर, कहां जाए, गर अस्पताल वालों ने पत्त्री का आपरेशिन किया और गुर्णा ही निकाल दिया, मेरा मरद अच्छा बला ट्रक चलाता था, ऐसे का लालश दिये सेट ने, बोला, बोला, ये चेरस पहुंचो दे, पकड़ा गया तो छुड़ा भी नी, बोला, आमको नहीं मालुम, साल से केस चलना है, साब, कटका परतन करके पेट तो भरा जा सकता है, लेकिन वकील नहीं आ सकता, वेहंका उसको पैसे देने के लिए, वधन बेचना पढ़ता है, धंदा करना पढ़ता है, अ EVERY रंकी बनाmist दिया है, मुँझे, हाँ, हाँ, हाँ हाँ, जु ए वो दोए लव पत्थरी को आपरेशिंग किया और गुर्टाई इने काल दिया जिंदेगी की ऐसी सूरत भी हो सकती है यह मेरे सपने में भी नहीं सोचाता कुछ भी करके, I mean कुछ भी करके, you must start this institution आपने मेरा आर्टिकल पढ़ा? हाँ पढ़ा और भी बहुत लोगों ने पढ़ा बहुत तारीफ भी की जानता हूं पापा, इस institution को शुरू करने के लिए मुझे पैसो की सक्सरूरत है मैंने बहुत कोशिश की लेकिन कुछ हो नहीं पाया आप सुन रहे हैं? तो फिर आपनी ये भी सुनाओगा की चैरिटी बिगिन्स अट हम प्लीज विक्रम, फो हेविज सेख मैं तुमारे स्पागलपन को इस जुनून को एंटेटिन नहीं कर सकता ठेक है कल सुबह मैं तुम्हें 11,000 रुपए का चेक दूँगा and I think that should end the matter It's not that easy, sir मुझे आप से 11,000 नहीं कम से कम 11,000,000 का चेक चाहिए 11,000,000? अरे किस दुनिया में खोई हो तुम? कम से कम आपकी दुनिया में तुनेहीं जहां अपनी जमात के लोगों के लावा आप किसी को इनसान ही नहीं समझते और एक है शरन मामा क्या? शरन मामा? जी हाँ, शरन मामा कल रात पार्टी में जब आप लाखो करोडों के सौदे कर रहे थे शरन मामा जी मुझे से मिलना आए सिर्फ मुझे क्योंकि उन्हें ने मेरा लेक पड़ा और इस इंस्टिउशन के लिए दस लाख रुपे का आफर भी दिया शरन मामा और दस लाख रुपे अरे दस लाख पैसे का होगा उन्होंने जी नहीं उन्होंने दस लाख रुपे ही का वरना वो फार्म बेचने की बात नहीं करते वो तो मैंने इंकार कर दिया क्योंकि मैं जानता हूँ कि उनके पास फार्म के लावा इंकम का और कोई जर्यानी मैंने इस दुनिया में तुभारे शारन मामा से भी बड़े बेवकुफ देखे हैं देखे होंगे कम से कम मैं शरन मामा जैसे इंसान को बेवकुफ कहने की बेवकुफ ही नहीं कर सकता बेहुद की पर उतर आयो तुम ऐसा है आप समझते है पापा, अगर मैं अपनी एजुकेशन का, कानून का, इस्तमाल गरीबों को न्याय दिलाने के लिए करना चाहता हूँ तो क्या ये बेहुद की है? अगर शरन मामा जैसे इंसान इस मकसद के लिए अपना सब कुछ दाओं पर लगाने के लिए तयार है तो क्या ये भी बेहुद की है? अगर अगर ऐसा ही है तो हम एक दूसरे के लाइक नहीं बापा कानूनन आप अपनी जिन्दगी से मुझे बेदखल कर दीए लेकिन मैं अभी इसी वक्त आपको आपका दिया हूँ अनाम वापस करता हूँ अब हमारे बीच कोई रिष्टा नहीं क्या हुआ पागल हो गया है कहता है डिसोन मी मैं आपको आपका नाम वापस देता हूँ लॉज आदा पढ़ चुका है न दिमाग खरब हो गया है दुनिया देखेगा तो सब ठीक हो जाएगा डोंट वरे एक अकेला सहरा था फिर भी फसादिया ने गरिब को खून के इल्जाम में अस्पताल वालों ने पत्त्री का उप्रेशन किया और गुर्दा ही निकाल दी के मालिकों ने किसी का खून करवाना चाहा सलीम को फसाना चाहा और फसा दिया क्योंकि सलीम जैसे लोगी फस बीचें गया तो मैने इची पाउँ पेट तो भरा जा सकता है लेकिन वकील ही आ सकता है रहंची उसको पैसे देने के लिए बादन बेचना पड़ता दन दा करना पड़ता तुम ये करोगे कैसा ये करने के लिए तो वकील नहीं तुम्हारे जैसा कमिटेड आदमी चाहिए और फिर पैसे कहा से है अपना फार्मा उस जो है वो बेच दूँगा सब कुछ बेच बाच कर 20,000 का इंतिजा मैंने कर लिया है अगर मैं तुम्हारी उमर की होती तो ये काम करने के लिए एक बैंकी क्या पैचे से तुम्हारे है साब मुझे मालम था आप घरीबों की मदद जरूर करेंगे लेकि पेटे तुम भी तो वकील हो न एक ही रास्ता था आपने दिखाया और गेधन प्रुम्हारे है अजल एव्यारे है मर लो फिरव ची जो फिरवा है झेंड rechts पेंड आप सोले, अधिका, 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 पैसो का इंतजाम हो गया, सच, कैसे, बैंक लूट कर, क्या गा तुमने, जो सुना तुमने, मैंने बैंक लूटने का पैसना कर लिया, द्रीविंग टेस्टो पास हो गे, व्द्राइविंग तेस्टो पास हो गे, फ्राइडी थर्टींथ, फ्राइडी थर्टींथ, प्रूस्ट! च्रीज प्रूसन? च्रूसने? कम इन, दर्वाजा बंद करो किदर से आई? कराज के पास वाले दर्वाजे से किसी ने देखा? नुरसूल फैन्टास्टिक तब इपाओ, सेम इसी भीगी बिल्ली की तरह की खुद को भी खबर न पड़ी अच्छा है ना, एई, क्या हुआ? विक्रम, मुझे डर लग रहा है फिर वही नादानी, तुम डर रही हो मेरे होते हुए तुम डर रही हो, यह इंसल्टिंग में अगर वापे आम कार्ट्स हुए तो, कोई आम शाम कार्ट्स कोई नहीं है मेरी इंफरमेशन बिल्कुल पक्की है अगर हुए तो देन, आल किल देम यू, यूल किल देम? तुम, लोगों का खून करोगे? तो बैंक लूटना खून करने से कम है विक्रम, इसलिए केते हो, यह इरादा भूल जाओ देखो, हम दोनों तरफ से फस्ते है अगर कामियाब हुए, तो क्राइम हुआ मैं न जान से गए हम किसी भी तरह से, कहीं से भी पैसों का इंजान किसी भी तरह से, कहां से? सारी कोशिश तो कर चुके? कुछ भी हो, मैं तुम यह नहीं करने तूँगी अब तुम काईरों की तरह बाते कर रही हो and you know, I can't stand this बिक्रम, तुम समझने की कोशिश करो मैं तुम से प्यार करते है प्यार, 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 यह प्यार नहीं, खुदगर्जी है मेरे घर के चौकट पर आए हुए मुसीबत के मारे चेहरे याद है कि मैंने एक ऐसे अहरत पर भरोसा किया who's a bloody hypocrite विक्रम, तुम समझने की कोशिश करो सब समझता हूँ मैं, सब समझता हूँ Now you go and leave me alone सीफ में मोती है नेकि, कोई चुलता ही सीफ में मोती है नेकि, कोई चुलता ही बात एक कहनी थी हमको कोई सुनता ही नहीं सीफ में मोती है नेकिन, कोई चुनता ही नहीं हलो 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 कभ खुशी पाई है हमने पत्थरों के देश में हमको तो हम ही ये मिला है हर खुशी के भेश में सीफ में मोती है लेकिन, कोई चुनता ही नहीं बात एक कहनी थी हमको कोई सुनता ही नहीं कर दो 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 करे दो कर दो है संदाइब कर दो जरो प्रितू, I'm sorry, मुझे ऐसे बहेव नहीं करना चाहिए था, मुझे माफ कर दो, प्लीज, तुम भी कमाल करती हो, मैंने कुछ कह दिया, और तुम चलिया ही, I'm sorry, come let's go. प्रितो रितिका, ही रितिका, क्या हुआ? मैं खुट गर सू? तुम मुझे खुट गर समस्तियो तुम जब चाहो, जो चाहो, मुझे कह सकते हो मुझे काली दे सकते हो मैं सत कर सकते हो और मैं खुद कर्स तुम कोई भी गलत पैसला करो और मैं चुप रहूँ, यहीं चाहते हो न तु चलो रितिका रितिका हमारे बीच जो भी गलत फेहमिया हुई है उनके लिए मुझे माफ करते हैं मैंने अपने कुछ विचार इसमें लिखती है उन्हें पढ़ लेना कुनाई मेरी रितिका एक इनसान जब किसी को जी जान से प्यार करता है और उसी को किसी जुर्म में शामिल करना चाहता है तो उसकी जिम्मेदारी और तकलीफ कई गुना बढ़ जाती है कल रात तुमें कमरे से निकाल देने के बाद मैं इसी तकलीफ से गुजरा लेकिन ये खत लिखने की वज़ए सिर्फ ये तकलीफ नहीं है मैंने जब अपने इरादे तुम्हारे सामने रखे तो तुम्हें गहरा धका लगा तुम डर गई तुम्हारी वफदारी में दरार आ गई It was your promise रितिका कि दोनों मेंसे अगर किसी के भी कदम लड़कडा जाए तो जान देकर हरजाना भरना पड़ेगा विक्रम टुम्हार नाए कर दो दोज़ी है खाओ करको लड़ बाओ Less प्रा प diferença कि दूह करको लो सी देन सब्छाब अँस नँड़ा को बका जो फगे हां. प्रप्यान जिए जिए्ट आई सीटोड़ एफ इफ इफ झाल वा को? हुआ ऑ webinars कर चूहि कर दो तיל का उना नाण साबजी मैंने कुछ नहीं किया जा ऐसे कर दो ये किया है क्यों मारा इसे गोड़े को समभाल नहीं सकता खुन निकाल दिया शाले ने अरे इसे भी तो गून निकल रहा है तो अपने आपको समझते हैं क्या हो वसी हाँ हाँ कि दूसरों के कमजोरे दिखाई देती है खुद के जज़र आती है क्या किया तुम्हें किसे के लिए आज तक अरे तुमने अपने आप के लिए कुछ नहीं किया है लोग फार्म की नौकरी छोड़ दी क्योंकि वो उस वारत का किस कम पैसे में नहीं ले रहे थे क्यों लेते पेशा है उनका कोई जबरदस्ती है कि सब तुम्हारे आर्दाशों पर चले वादर ने पैसे नहीं दिये उन्हीं छोड़ दिया अरे कल मैं तुम्हारे बात नहीं मानूगी तुम मुझे भी छोड़ दोगे बस छोड़ नहीं जाती हो तुम नियाए दर्शन नियाए दर् Pank mi just to get a bank? You are making yourself a bloody laughing stock. Bloody clown! You're right. You're right. You are right. Vikram Please Pank mi just to get a bank प्राइडे थर्टेंद हमारी सुसाइटी इतनी सड़ गई है कि अफसोस तो होता ही है घुसा भी आता है बेहत सुबा पेपर खोलो हर रोज स्कैम्स, एक्स्टॉशन्स, मुर्डर्स, रेप्स क्या हो गया इस मुल्क को इस्गस्टिंग सर मुझे यकीन हो गया मैं पैसे खटे कर लूँगा न्याएदर्शन के लिए कंग्राजूलेशन इसलिए आपके पास आया हू बोलो मैं क्या दरसता हूँ आपको इस इंस्टिटूशन का प्रेजिडेंट बनना होगा मुझे, रेली वेल, एट्स अनौनर फो मी बट बाइदर वे विक्राम तुम ये पैसों का इंदिजाम कहां से कर रहे हो वो आपने हो जाने के बाद बताऊंगा All the best Cheers जाने क्रेण प्रेण प्रेण वे वे वी बुमाओण बना हो बाद़िन है का इंस दोटर्ड़िन हो प्रेण वाँ पाँए ये आख क्षेर करता था कि बड़ी। बाइ गुम्हेंगा। कर दो कि अपेड़ ना कि अपेड़े लिए दो दो कि अपना है और अब जो खूनी पार एक रहां? तूडराब एक रा हु और फजय पार हु तूद्ट कर दो पाराफ प्राफ दोड़ा है जा भला हुआ हुआ है सो ते तू लो, सो ते तू लो, सो ते यहलो, सो लो, सो अदिन को खेलगे, हीलो, सोन है यहलो चैलो, ऑылगे उप्ष माइन जाने. दिन्मोल शन्सवा तुम इसे लाइटली मत लो प्लीज Come on, Ritika एक सपना ही तो था फिर भी इसे एगनो मत करो मेरे सपने सच हो जाते हैं पड़ी लिखे लड़की होकर तुम ऐसी बात ही करती हो Come on, don't be superstitious बिकार की टेंशन मत लो मैं तुमे कार चोड़ देता हू युनीटरेस्ट जाओ बिक्रम नहीं मैं तुम्हे आज के बाद नहीं देखना चाहता हूँ मैं तुम्हें तुम्हें नीचे रहोगे मिस्टर आगवन आव अंदर जाएंगे मिस्टर आगवन आव अंदर जाएंगे अरे विक्रम तुम यहां क्या कर रहो हूँ बैंक लूटने आया था उस दिन आपने कहा था कोई ना कोई सुरू लूट लेगा सोचा मैं ही ट्राय कर लिए अरे ऐसा मजाख बन्त करो आज वाकि किसीने बैंक लूटने का प्लान बनाय है अच्छा, हाँ, किसी ने टेलेफोन पर इतला कर दिया था, वो सकता है कि मजाख हो, बट वी कांट टेक चांस, इसलिए चारों तरफ हमने पुलीस तानात कर दिया है, प्रिकॉशन्स तो लेनी ही चाहिए, हाँ, ले रहा है भाई, पर एफ फोन कौन कर सकता है, हाँ, मेरी एक नीज है, उसे इस तरह की फोन करने के आदा थे, शायद उसने फोन किया हूँ, तो एक और उतने फोन किया था, हाँ, खोड़ो इन बातों को, विल्य हाँ, कापटी, नेक्स ताइए, करना जाईए, किया थाँ, बाता है, हाँ, नेक्स त although क्वेश्ड़ को लि Ground and Vai, घु क्वेश्स्द Tai जितना है, हाँ, हlen श्रभआवस्दददददिश ने जितना है कि अक्वेश्ड़ के बारे पज़ा लेतना है Mr. Sehgal, लोग आपकी मिसाल दिया करते हैं, Animal Lover. What happened? Anything wrong? Maybe it's the devil in me. Moth पानी में डूबने से हुई. लेकिन हमारे सामने अहम सवाल था, खुदकुशे या खून. इस हाथसे का एक चश्मदित गवाबी है. एक बुड़ी औरत. आप कहना क्या चाह रहे हैं? बंगले की मालकिन मिसिज डिसूजा ने भी काफी कुछ बताया है आप दोनों के जगड़ों के बारे में. जगड़े? जगड़ा? अन्बन कहा सुनी. जो भी कह लीजिए. और उसकी सहली का भी कहना है कि मिस रिदी का सन्याल पिछले कुछ दिनों से काफी अपसर्ट थी. और इस बात को डायरी भी सपोर्ट करती है? वो इस बात से बहुत डरी हुई थी कि कहीं वो आपको खोना बैठे. आप कोई खतरनाक एडवेंचर करने जा रहे थे. एडवेंचर? इसमें सब कुछ है. नो, मिस्सर सेगल. ये अदालत में सबूत के तौर पर पेश किया जाएगा. ये भी सबूँ एड़ाएगा. झालत में सबूत के तौर चाहाएगा किया जाएगा है? ये वो आपको अजया है. प्रिप्ट करने जाएगा है. वो आपको आपको खेशी करने जाएगा है. प्रिषए पावेंचर के सबूद्दाने उड़ेंगा है. अचिन साँचां फिन राली को जब कर देतक उन समर्पा ने के सम्लफियॉ अमी है कीका प्रना मारी कार निवस्त की गवाही से इस केस का हर पहलू साफ हो गया है और ये भी साफ हो गया है के मुल्जिम कौन है हालां कि मिस्टर सैगल कोट की स्पेशल परमिशन से अपना केस खुद लड़ रहे हैं पर मेरी राय में अगर वो किसी एक्सपीरियंस वकील को इंगेज करते तो कोट का समय भी बचता और मेरी भी कुछ मुश्किले आसान होती यूर अनर मैं या इनके मुश्किले आसान करने नहीं आया अपने केस की पैरवी करने आया पैरवी अब तुम क्या करोगे इस केस में आप बचा ही क्या है इस केस इस ओवर इंस्पेक्टर साभ इसका मतलब यह हुआ कि विक्रम सहगल ने उस लड़की की जान बचाने की कोशिश की लेकिन बचा नहीं सका जी हाँ अब अब आपने अदालत के सामने कहा कि विक्रम सहगल ने लड़की की जान बचाने की कोशिश की लेकिन बचा नहीं सका ये आपको विक्रम सहेगल से ही पता चला होगा जी इसका मतलब है कि आप विक्रम सहेगल की जबान बोल रहे हैं जो भी आप कहले और आप ये अच्छी तरह से जानते हैं कि इस केस में विक्रम सहेगल ही मुल्सिम भी है जानता हूँ Good. Your Honor, point to be noted. This is a conclusion. Sustained. Do you remember that when we came back, what did I do? What was my surprise? What did you tell me, sir? The priest of the priest of the priest had a little bit of forgiveness for children. That's all, Your Honor. Just like you were going to be working on your mission, you got stuck in this case. The priest of the priest is gone. What can you say about the fight? Yes, there is nothing. But, Vikram, where did you go from? Sir, मैं आपकी बहुत कदर करता हूँ और आपसे जूट नहीं बोल सकता. लेकिन आपकी सवाल का जवाब देने के लिए मुझे कुछ सवाल करने होंगे. हाँ, पूछो. Sir, अगर एक करीब आद में किसी का पेट भरने के लिए जोरी करता है, तो आप क्या करेंगे? तो मैं उसे नजर अंदाज कर दूँगा? और अगर कोई किसी निर्दोश को बचाने के लिए ऐसा करता है तो? तो मैं उसे भी बुरा नहीं समझूँगा. और ऐसे निर्दोश अगर हजारों की तादाद में हो तो? तो यह नेक काम बन जाता है. यही आपके सवाल का जवाब है. मिस्स डिसूजा, आपने बताया कि रितिका एक बहुत अच्छी लड़की थी, और फिर उसके सभाव में बदलाव आया. इससे आपका क्या मतलब है? मतलब कि पहला वह कितना फान लविंग थी, हस्मुक थी, लेकिन बाद में वह एकदम सैद सैद रहने लगी, शिर्चरी भी हो गई थी. इस बदलाव की क्या वज़े थी? कि आपने इसका पता लगाया? I never tried to find out, Baba. दूसरी लड़कियों ने मुझे खुद बताया. क्या? कि इस सब का जिम्मिदार उसका बॉइफरेंट था. I see. तो दूसरी लड़कियों ने आपको ये भी बताया होगा कि उसका बॉइफरेंट कौन है? बताया. विक्रम सेगल, दर बॉइ.. यूर विटनस, मिस्टर सेगल. Mrs. D'Souza, आपने अपने बंगले में पेंगेस रखना कब से शुरू किया? दस बरस पहले, जबी मेरा हैंडरी अफूर. आम तोर पर कितनी लड़किया रहती थी? Not many. Ten. Ten? और आपको सभी लड़कियों के सोनेम्स तो मालूम होंगे? What a question to ask, Baba. I know everything about my girls, Your Honor. Of course. अची याददाश है की? Yes, thank you. तो याद कर के बताईए कि पिछले साल की 27 दिसमबर को क्या हुआ? 27 दिसमबर? जी हाँ, 27 दिसमबर. नहीं यादाया? मैं याद दिलाता. पिछले साल के 27 दिसमबर को one of your girls, मिस मानिका राउ को प्रोस्टिटूशन के सिलसले में अरेस्ट किया गया था और पुलीस ने इसके बारे में आपसे काफी पूछताच की थी. I object to Your Honor. Mr. Seagal की इस बात का इस केस से कोई सम्मन नहीं है. Sustained. Mrs. Dissouza, क्या ये सच नहीं है कि आप बड़ी बड़ी पार्टिया रेंज करने के लिए मशूर हैं? जहां सिर्फ शराब और शबाब ही शामिल हो सकते हैं. और रितिका सन्याग का बॉइफ्रेंड होना आपको इसलिए अच्छा नहीं लगा क्योंकि इससे आपको कोई फाइदा नहीं होने वाला था. Mr. Nilima Saniya, आप इस बंगले में कब से रहती हैं? दो बरस से. दो बरस से. उसी कमरे में जा रितिका रहती थी? नहीं, पिछले साल मैं दूसरे कमरे में थी. तो आप इस कमरे में कैसे आ गए? रितिका के कमरे में जगे खाली हो गई, तो मैं वहाँ शिफ्ट हो गई. कोई खास वज़ा है? वो कमरे जादा अच्छा था. जादा अच्छा था. तो एक साल से आप और रितिका एक ही कमरे में रहती थी? जी हाँ. तो जाहिर है कि आप रितिका को अच्छी तरह जानती थी? जी हाँ. बहुत अच्छी तरह? बहुत अच्छी तरह. तो उसके अफेर के बारे में भी पता होगा? जी हाँ. इस बारे में बातचीत भी होती होगी? बेशक वो मुझसे कुछ ने चुपाती थी ये भी बताया होगा कि वो किस से प्यार करती है, कौन है, कैसा है बताया था तो क्या रियाक्शन था आपका? अफैर उसका था, मेरे रियाक्शन का क्या मतलब है? मतलब ये कि आप उसमें दिल्चस्पी लेने लगी, आपने उसे बुरा भला समझाया, आप बोर हो गई, या आपको बुरा लगा जवाब दीजे मिसानी मुझे कुछ नहीं लगा, उसने बताया, मैंने सुन लिया, बस आपको गुसा नहीं आए? मैं क्यों गुसा होने लगी? मिसानी, आप दोनों कहां सोया करती थी? अपने कमरे में और कहां? कमरे में, लेकिन कहां? अपने-पने बिस्तर पर? अलग-अलग या एक ही बिस्तर पर? अबजेक्शन, यूर ओनर! यूर ओनर, इस तरह के सवाल पूछना, विटनिस के कैरेक्टर पर कीचड़ उचालना है? यूर ओनर, आप देखेंगे कि I have a positive reason. यूर ओनर ऐसी बाते जोर से नहीं की जाती. लेकिन दो बिस्तरों के बीच में काफी फासला होता है. यू में प्रोसीड. तो बताईए, अलग-अलग या एक ही बिस्तर पर? कभी-कभी एक ही बिस्तर पर? अक्सर हम लोग देरा तक बाते किया करते थे, तो कभी-कभी बाते करते करते नीद भी आ जाती थी. बातों के इलावा और कोई मकसद नहीं था? अब्जेक्शन, यूर ओनर. यूर ओनर, इस तरह का सवाल पूछना डी सिंसी की लिमिट के बाहर है. सस्तेंड. मिस निलिमा सानी करीब आट महीने पहले डिस्को तेक की वो रात याद है आपको? जी नहीं, मुझे नहीं मालूम आप किस रात की बात कर रहे हैं. नहीं याद आया? लेकिन किसी को इतना तक याद है कि उस रात आपने किस तरह के कपड़े पहन रखे थे? ये सब आप क्यू पूछ रहे हैं? आपने टाइट पिटिंग जीन्स पहनी थी, लेधर जैकेट भी थी और उसे मैच करते हुए बूट. अंग्रेजी संगीत पर लोग नाच रहेते हैं, अचानक सब की नजर आपका पीछा करने लगी, क्यू? ये क्या बखवास है? भीड को चीरती हुई, आप सीधा विक्रम सेगल के पास आई. ये जूट है. ये सच है, आपने विक्रम सेगल को उंची आवाज में धंकी भी दी. ये जूट है. आपने विक्रम सेगल से कहा कि तुम रितिका से दूर रहना, और ये जूट है, जूट है. यूर आउनर, पूजा आमित राजेश को मैं गवाओं के तौर पेश करता हूँ. कोई ज़रूरत नहीं गवाओं के. हाँ, कहा था मैंने. मैं तुमसे नफरत करती हूँ. अब भी करती हूँ. इंपक्ट, आपने किल यू राइट ना. और और, और. यूर आउनर, मेरी समझ में नहीं आ रहा. मिस्टर सैगल, अदालत में ये ड्रामा करके, प्रूफ क्या करना चाहते हैं. ये सब बातें इर्रेलेवेंट हैं. इन सब बातों का, इस केस के साथ में कोई तालुक नहीं है. तालुक है, यूर आउनर, तालुक है. मिस्टर सैगल, मिस्स निलमा सानी, अभी-अभी आपने भरी अदालत में कबूल किया कि आपने विक्रम सैगल को धंकी दी. बता सकती है क्यों, क्योंकि आप मुझसे जेलिस थी, क्योंकि आप रृतिका से प्यार करती थी, वैसा प्यार जैसे एक मर्द एक औरत से करता है. यू रास्कल! अजीब बात है, कभी-कभी केस जीतने के लिए कीचड में भी हाथ डालना पड़ता है. Like, character assassination. और इसी में अक्सर आदमी की जिन्दगी तक बर्बाद हो जाती है. यही वज़ए मुझे इस प्रफेशन से नफरत है. फिर भी तुम्हें ये सब करना पड़ाना? मैं और क्या करता? और कोई रास्ता ही नहीं था. वरना निलिमा से मेरी कोई जियाती दुश्मनी नहीं है. मुझे तो यकीन नहीं आता. रीतिका का इस तरह मर जाना, तुम्हारा केस लड़ना, और केस भी कितना आजीब. सर, सच्चा है? उलूजन में कितना फार्ख है? कोई बता सकता है? या कब एक की हद खतम होती है और दूसरी की शुरू हो जाती है? कोई नहीं बता सकता. क्योंकि सब का सच अलग होता है. सब के इलूजन्स अलग होते हैं. क्योंकि सब के इलूजन्स अलग होते हैं. क्योंकि सब के इलुजन्स अलग होते हैं. क्योंकि सब के इलुजन्स अलग होते हैं. तेरी हर अदा सिदम है जान लिवा तेरा इश्क तो खाँ पहरआ है जान लिवा जाइनली वाह, जाइनली वाह, जाइनली वाह दिल है बेचे मैं परिशाँ दिल की में निकले न जोगा मेरे सपने तेरे अपने दिल की में लाया तुफाँ तेरा मुझ पे जो करम है जान लेवा तेरा इश्क तो भरम है जान लेवा जान लेवा जान लेवा जान लेवा जान लेवा जानस लेवा में वेवा में गपनी लग हैं दो फिस वेघ कि मैं अगितन भूप साथ प्सक्राइब मीड़ा हैं कि वे धे लुट हैं मेरा लाग नहीं मान सुर सुर ही जिवन ओए है है तो कहा है बधन ओए है है कर मुझ पेले हम तुझे मेरी है कसम हम दिन बें तेरी लगन है जान लेवा पिक भड किसी अगन है जान लेवा जान लेवा जान लेवा जान लेवा है थैर करक चलादे ही और जनने माना जनने तरह भजाएई है, तNot प्रभाः है पहा है že मक्न खोटुटी जोच है कि को दे है हो ग को उना में ड़ाई है तोgend है यह क्या क्या रही है आप यॉर आउनर ये आउरत अपने बयान से मुकर गई है शी स्टरंड होस्टाल विटनिस मेरी अदालत से रिक्वेस्ट है कि इस आउरत के बयान को नजर अंदास किया जाए यॉर आउनर, मैं इस विटनिस से फिर भी कुछ सवाल करना चाहूंगा परमिशन गॉन्टेड, यू में प्रसीड नमस्कार काकी, आप मुझे पैचानती है, कैसे? वो पुलिस दादन फोटो दिखाया था न, वो पूछा था मरद यही है क्या, तो मैं बोली हाँ पुलिस अगर आपको फोटो न दिखाती, तो आप मुझे नहीं पैचानती ये डाकी काए तू, फोटो नहीं दिखाती, तो कैसा पैचानती? पॉइंट भी नोटिर यॉनर, अच्छा काकी, आपने पुलिस को ये बताया, कि आप वहाँ अकेली नहीं थी आपके साथ दो औरते और भी थी? हाँ, गंगा और इटा मेरी सहलिया अच्छा, तो गंगा और इटा ने ये भी देखा होगा, जो आपने देखा लोका फिर लेका है तूजर, चटन के बिचे खड़ी थी, वह कैसा देखेगी? अच्छा काकी, ये बताईए, जब लड़की का हाथ छूटा और वो दर्या में किरी, तो आपने क्या किया? अरे, दोडा दोडा के उनके पास गई, बोली गंगा इटिया, आओ, आओ, देखो आपका वहाँ जाना, उन्हें बुलाना, वापस आना, ये सब कुछ में कितना टाइम लगा होगा, एक मिनिट, दो मिनिट? ऐसाच कुछ लगा होगा तो फिर आपने कैसे देख लिया कि मर्द दादर की तरफ दोडा और वहाँ आकर रुक गया, जहां औरत गिरी थी? हाँ, तुम बराबर बोलता है, ये दादा, ये बराबर बोलता है, मेरे को लगा, मैंने देखा अरे काकी, किसी की जिन्दगी का सवाल है, तो सोचे और बताएए कि आपने देखा, या आपको लगा कि आपने देखा और बाई लोगों को बिलाने के बाद आप तीनों तो और आपने मर्द को कैसे देखा? ये भी बराबर है, मेरे कुछ समझ में नहीं आता, मैं ये अरौनर, मैं मुल्जिम विक्रम सैगल से कुछ सवाल पूछना चाहता हूँ अगर मिस्टर विक्रम सैगल को एतराज नहों तो केस सॉल्फ करने के लिए अगर मैं अदालत के काम आ सकता हूँ, तो वाई नाट मिस्टर सैगल, पता सकते हैं किस खत्रे के बारे में सोच रही थी मिस्स सान्याल काला सफेद कुछ भी करके आप क्या करना चाहते थे आर्टिकल 21 के मुताबिक मैं सवाल का जवाब देने के लिए मजबूर नहीं हूँ कोई बात नहीं, थोड़ी देर में सही सुनिए सप्टेंबर 22 आखिरकार जिसका डर था वो हो ही गया एक पल को लगा जैसे मैंने विक्रम को खो दिया है मेरी आत्मा मुझे रोक रही थी और मैं विक्रम को रोकना चाहती थी उससे ये बरदाश नहीं हुआ उसने मुझे ठुकरा दिया सुनी सडक पर अकेली मैं जैसे मेरा कोई वजूद ही नहीं रह गया मेरी वफादारी पश्चक था तब ही मैंने सामने देखा के विक्रम की कार आ रही थी ये खत उससे अगले दिन का है यानि 23 सितंबर जिसे आप इने लिखा है और आपके दस्तख़द भी है जिसे पैचानते हैं आप जी हाँ जिसे आप ही पढ़ कर सुनाएंगे या आप ही पढ़ दीजिए ओके मेरी प्यारी रितिका एक इनसान जब किसी को जी जान से प्यार करता है और उसी को किसी जुर्म में शामिल करना चाहता है तो उसकी जिम्मेदारी और तकलीफ कई गुना बढ़ जाती है कल रात तुमें कमरे से निकाल देने के बाद मैं इसी तकलीफ से गुजरा लेकिन ये ख़त लिखने की वजह सिर्फ ये तकलीफ नहीं है मैंने जब अपने इरादे तुम्हारे सामने रखे तो तुमें गहरा धका लगा तुम डर गई तुम्हारी वफादारी में दरार आ गई इड वोज यो प्रॉमिस रितिका कि दोनों में से अगर किसी के भी कदम लड़ खडा जाएं तो जान देके हर जाना भरना पड़ेगा जाने मन रास्ता भी है मन्जिल भी है लेकिन सफर बहुत लंबा है तुम्हारा विक्रम मिस्टर सेगल आपको इसके बारे में कुछ कहना है जी नहीं गुट यॉर ओनर मेरी रिक्वेस्ट है कि ये लेटर भी एविडेंस के तौर पर अदालत में डिपॉजिट किया जाए लुट लुट सौ्री लुट लुट छबलिष मेरा यकीन करो मैं कभी तुम्हार वुरterror नहींचा थूचृ नहींस सम्मूट 슘 की शुट अधी अधालत प्रairs चुट प्रेची को म।झे इं भू़ अध्धे लाग। तुम्हार थाख छोड़ा ये अच्छा किया, सॉरी बोलता है, सॉरी. मेरे प्यार का कितना घिनोना रूपेश किया है तुमने, याद रखो, रित्व से मैं बहुत प्यार करती हूँ, जी जान से प्यार करती हूँ और हमेशा प्यार करती रहूंगी, लेकिन उस तरह नहीं, जिससे तुमने अदालत में थाबित किया है. वो मेरी मजबूरी थी. मुझे अफसोस है कि मैंने तुमी… अफसोस? अब तुम अपनी मजबूरी पर अफसोस कर रहे हो या मुझ पर तरस खा रहे हो? तैंक यू, नहीं चाहिए तुम्हारी हमदर्वी. और शायद तुम ये नहीं जानते, कि मैं सब कुछ जानती हूँ, और जिससे तुम सच समझते हो, वो तुम्हारा अंदाजा है बस. चाहू तो मैं तुम्हें बर्बाद कर सकती हूँ, लेकिन अब मुझे तुम पर तरस आ रहा है. मिस्टर सेगल, सभी जानते हैं कि आप एक न्याई संस्था शुरू करना चाहते थे. क्या नाम रखा था उस संस्था का आपने? न्याई दर्शन. कितना पैसा चाहिए था आपको उस संस्था के लिए? बिस, पच्छीस, तीस लाग. और उसके लिए आपने सेरेडे टाइम्स में एक आर्टिकल भी लिखा था. जी हाँ. क्या रिस्पॉंस आया था उसका? बहुत सारी शाबाशिया मिली. यहनि फाइदा कुछ नहीं हुआ. फाइदे से अगर आपका मतलब पैसो से है तो जी नहीं, नहीं हुआ. और आप यह संस्था हर हाल में बनाना चाहते थे, उसके लिए आप कुछ भी कर सकते थे. जी हाँ. गैर खानूनी काम भी कर सकते थे, राइट? मिस्टर मेरा, मैं ऐसे सवाल का जवाब देने के लिए मजबूर नहीं हूँ. मिस्टर सैगल, आपने सच बोलने की कसम खाई है. एक पिचारी मासूम लड़की को अपनी जान गवानी पड़ी और आप हमें लौस रखा रहे हैं. मिस्टर मेरा, कि आप जिस लड़की के बारे में बात कर रहे हैं, वो मेरी जिन्दगी थी. इसके बावजूद भी, I'm sorry to say, आप कॉपरेट नहीं कर रहे हैं. देखिए, मैं अदालत का वक्त बरबाद नहीं करना चाहता. लेकिन आप कॉपरेट नहीं करेंगे, तो ये देखिए, डायरी की आखरी एंट्री, जिससे साफ पता चल जाएगा, कि आप कितना प्यार करते थें. 13 दिसंबर, हे भगवान, कितना बुरा सपना था. मैंने देखा कि विक्रम पर गोली चली. मैं इसे नजर अंदाज नहीं कर सकती. मेरे सपने सच हो जाते हैं. मुझे उसे रोकना ही होगा. उसे सपने के बारे में बताना ही होगा. इस वक्त, रात के दो बचे हैं, फिर भी मैं विक्रम के पास गई. जैसे ही मैंने उसे बताया, उसकी आँखों में गुस्से की लहर दोड़ गई. Your Honor, प्लीज नोट इस लाइन. चहरा तन गया. मुझे लगा कि वो जैसे मेरा गला ही दबा देगा. लेकिन धीरे धीरे वो शान्त हो गया. मुझे कहा कि तुम पड़ी लड़की हो, सपना तो सपना ही होता है. उसने अगर ये कदम उठाया, तो ये सीधी आत्महत्या होगी. और इसमें मैं भी शामिल हूँ. उसे रोकने के लिए क्या करूँ? नीलू से बात करूँ? लेकिन ये तो धोका होगा, धोका. विकरम का वो खत यादाया, जिसमें उसने वफादारी वली बात लिखी थी. क्या करूँ? क्या करूँ? आत्महत्या? लेकिन मेरी आत्महत्या से वो कैसे बचेगा? उसे बचाने के लिए अगर मुझे मरना भी पड़े तो मुझे कोई परवाँ नहीं. ये थी रात की बात. अगले दिन सुबह साड़े नौ बजे आप मिस सान्याल को अपने साथ ले गए. जी है. उसके बाद किसी ने उनको जिन्दा नहीं देखा. रेकॉर्ड के मताबिक. और इस डाइरी से पता चलता है कि मिस सान्याल को मालूम था कि उनका अंत आ गया है. ऐसा लगता है. और आप जोर देकर कह रहे हैं कि मिस सान्याल खुदकुशी नहीं कर सकती थी. जी है, मैंने पहले भी कहा है, अब भी कह रहा हूँ. यरॉर्णर, डाइरी की इस आखरी एंट्री से ये जाहिर होता है कि मिस सान्याल को मालूम था कि अगर वो खुदकुशी नहीं करती तो उनका प्रेमी उन्हें माड डालेगा. जब खुदकुशी का इरादा उन्होंने छोड़ दिया था, तो बाकी क्या बचता है? यरॉर्णर, डाइरी की एंट्री और सरकम्स्टेंशिल एविडेंस इसी थियोरी को प्रूफ करते हैं. सवाल ये है, कि वो ऐसा कौन सा खतरनाक कदम था, जो मिस्टर सेगल उठाने जा रहे थे, और जिसमें शामिल होने से मिस सान्याल ले इंकार कर दिया था, अगर वो पता चल जाए, तो ये पूरा केस सॉल्व हो जाता है. ठीक है, लेकिन वो कौन सा प्लैन था? उसके बारे में तो ये जानते हैं, और कानून का साहरा लेके हमें बताने से इंकार कर रहे हैं. डिसकस्टिंग. यर उनर, ये भी हो सकता है, कि कोई तीसरा था जिसको मिस सान्याल ने इस प्लैन के बारे में बताया था. कास तोर पर वो सपना देखने के बाद. क्या, क्या इस अदालत में कोई शक्स है, जो मिस्टर सेगल के प्लैन के बारे में जानता है? है कोई, है कोई, जो कानून की मदद कर सकता है? एक मासूम लड़की की जान गई है, कोई उस मासूम को इलसाफ दिला सकता है? यूर हॉनर, शायद विक्रम सेगल का इरादा बैंक लूटने का था. वाट? यह आप क्या कह रहे हैं? हाँ, वो बैंक लूटना चाहता था. रितिका, विक्रम, एक दूसरे से प्यार करते थे. उन दोनों में करार था कि बेवफाई की सजा मौत होगी. विक्रम सेगल एक संस्ता खुलना चाता था, न्याए दर्शन. उसका सपना था, करीबों को न्याए दिलाना. लेकिन एक संस्ता, हवा और पानी पर तो नहीं चल सकती. उसके लिए, पैसो की जरुरत थी और काफी पैसो की. इसलिए विक्रम अपने अमीर बाप और उनके दोस्तों के पास मदद के लिए गया. मदद देना तुदूर, उन लोगों ने उसका मज़ाख उड़ा है. फिर उसने एक लेक लिखा, लेक छपा, बहुत सारी तारीफ और शाबाश्या भी मिली. लेकिन, मदद करने कोई नहीं आया. अब विक्रम की पेचनी पड़ती गई. अपना सपना सच करने के लिए इतना सारा पैसा कहां से लाए? अच्छानक उसके दिमाग में खयाल आया, बैंक. एक साथ इतना सारा पैसा सिर्फ बैंक में ही मिलेगा. विक्रम बैंक लूटने का एरादा पक्का कर लेता है. लेकिन अकेला अदमी बैंक तो लूट नहीं सकता. अपनों के नाम पर बस उसकी प्रेमी का रितिका थी. विक्रम रितिका को अपने प्लान के बार में बताता है. रितिका को यकीन ही नहीं होता कि उसका प्रेमी बैंक लूटने जैसा संगीन जुर्म भी कर सकता है वो घबरा जाती है विक्रम को गुस्सा आता है रितिका को घर के बार निकाल देता है इश्क का मारा विक्रम अपने विवार पर पच्चताया अपनी प्रेमिका को मनाने निकल पड़ा वो मिली, मान भी गई यही विक्रम सैगल से बहुत बड़ी भूल हो गई रितिका पूरी तरह से विक्रम के सामने सरेंडर कर देती है विक्रम पुरे ही उत्सा और लगन से बैंक लूटने का प्लान बनाता है आप आता है 13 दिसमबर का दिन, जिस दिन बैंक लुटा जाना है विक्रम पूरी तरह अपने प्लान के साथ तयार था, बारीक बारीक डीटेल्स पर काम कर चुका था न्याए दर्शन जैसे नेक ख्वाब की शुरुआत एक जुर्म से होने वाली थी लेकिन अचानक, रिटिका एक सपना देख लेती है एक ऐसा सपना जिसकी कीमत न्याए दर्शन के सपने को चुकानी होगी रिटिका विक्रम का साथ देने से इंकार कर देती है न्याए दर्शन का सपना चूर चूर हो जाता है, इसका जिम्मेदार कौन? एक कमजोर औरत, एक कमजोर साथी चलो कोई बात नहीं विक्रम फैसला कर लेता है कि वो बैंक लूटेगा, अकेला लेकिन इसके बाद जो हुआ उसने विक्रम के सबर के बांग तोड़ डाले रिटिका बैंक को फोन करके इंफॉर्म कर देती है इतना बड़ा धोका बेवफाई की सजा मौत तैह हो चुकी थी सजा अपने प्रेमिका को देनी थी इसलिए जरा प्यार से देनी होगी विक्रम अपनी प्रेमिका को एक बार फिर उसी किले वाले खंडरों पर ले जाता है वहाँ दोनों बच्चों की तरह आख में चोली खिलते है किले की दिवार पर दोड़ते हैं और वहाँ बड़े प्यार से वो अपने प्रेमिका को एक यादगार मौत देता है एक ऐसी मौत जो खुदखुशी लगे या एक्सिरेंट यह रॉनर यहाँ पर यह काहनी खतम होती है दो प्रेमियों की अजीब दास्तान जुर्म और गुना की काहनी प्रेम और विश्वासगात की काहनी क्या यह आपका कनफेशन है या मनघड़त किस्सा कनफेशन हरगस नहीं यह रॉनर हालात के टुक्डों को यहाँ वासे जोड़कर मैंने भी एक तस्वीर बनाई है मिस्टर मेरा के असानी के लिए यह रॉनर ऐसी बेहुदा बचकानी कहानी मैंने अपनी जिन्दगी में नहीं सुनी वाजब सबूत ना मिलने की वज़़ से मुल्जिम विक्रम सहगल को इस इल्जाम से बाइज़त परी किया जाता है प्लीज बेठ जाओ प्लीज तो तुमने अदारोत को बताये क्यों नहीं क्या जो भी तुम्हे मालूम था मैं और क्या कहती तुमने तो वो भी बता दिया जो मुझे भी नहीं मालूम था प्लीज नहीं repetit प्लीज ड़ी प्लाव किते हैं भी जो भी जा विक्रम बैंक को फोन रितुने नहीं, मैंने किया था बैंक किया। थत्त विक्रम, विक्रम, बेटे, तुम्हारे लिए खुश्खाबरी है, तुम्हारे पापा तुम्हारे नया दर्शन के लिए पैसे देने के लिए तयार हो गये है, चलो, थांक्स कहो चलकर, अब मुझे पैसो की ज़रुद नहीं, मा, क्यों बेटे, एनिवे तुम चलो तो, मैं नहीं या रहा, लोग तुम्हे विश्ख करना चाते हैं, मैं नहीं या रहा, क्यों बेटे, मा, आप तुम्हे जानती है, कितना जिद्दिय हुमें, प्लीज मुझे फॉस्मत कीजे, ओके, औरेँ को और और कितना जा था सिर्चरा सिरे को, मैं मैं और को तो नहीं, वेक्राप, जैस् है हाहाहा यहाहाहाफ यहाहा ज़्ट विकरं लेक्न गैसा तोस्ट है वहिए विकरं है कहां कम से कम उसे भुलाईये है फिर भीर न कहना कि दोखना के बहरा हमें खबरदार नहीं किया है ह हुंढ HU थे अर्श थी इस अ कि अ हुंढ हाई इस रहा हुंढ है क्टूल विक्रम, तुम्हारी काम्याबी पर मुबारिक बाद भेज रही हूँ तुम्हें याद है, जब तुम रितिका के साथ मेरे घर पर आये थे काला गुलाब देखकर तुम बच्चे की तरह होश हो गए थे और मुझे ये भी आद है, कि जब रितिका को काटा चुभा था तो दर्द मेंने तुम्हारे चेहरे पर देखा था पैसा ही एक गुलाब तुम्हारे लिए बहुत-बहुत प्यार तुम्हारी नानी पाल r Risale तुम्हारे जाँ去了 व्यार के जो प्ज़ाँ के जिसज़ा तुम्हारे वहारे था ह क्टू अब जोगाए जोगाए देखा देखा है दोगाए दोगाए जोगाए पिकरो अमारे पिछ देह वाता कि अगर मेरे कथम लड़कडागे तो सब्सक्राइब if you want to kill me, kill me, I'm all yours hey, come on, don't be silly, it's okay, and Saza what happened? you have done anything for me प्रिर ले किया ना? बूल जावे सब कुछ Come on Sure up I love you And you love me You love me, right? इन आखो में आसुने प्यार चलकना चाहिए प्रुट प्रुट आसुने झाल प्रुट प्रुट जाव तरुट यह प्रुट मैं". रहाँ. एग! एग! काई... एगार कि आहार कि भ pater कि अजग्ग हुआ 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 झे हाह भो कि अग्ञ्ञ्ञ्ञ्ञ्ञ्ञ्ञ्ञ्ञ्ञ्डियों! झाल प्रित कर दो जोच्ट में प्रित कर दो यहाई यहाई जीओड़ आर आर जीओड़ यहाई जीओड़ यहाई मुश्ण योओ को! इनको! मुश्ण! इनको! मुश्ण! मुश्ण! हुई हॉई घुह जय झाल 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 जे टो दो दोता बोल मेंगा सन्य है हegtन्यार हुझ कर्यआ धोराइँ को छ tenga को एक फिलो धन म yazवा अ rất अरashes वेक्रम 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 तुमने सपना नहीं सच देखा था मेरा तु सपना भी तुम हो और सच भी तुम अब ना सपना है ना सच बस तुम ही तुम हो हमारे प्यार को अमर कर रहा हूं प्यार कर और जुम हो आए तुम हो और만 कर दो पोपना कर दो दो कर दो आदे रुड़ाब कर दो कर दो दो खो बातारा नार जो आदेता है जाँ कर दो, कर दो, का दो खचा जाँ कर दो कर दो कर दो कर दो घूए बहुता है